इस विडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस विडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह ले। अगर आप इस विडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई side effect होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी एक निसोल जेल एक एंटी बाउटेक है जो बैक्टीरिया से लड़ता है इसका उपयोग मुहासों के इलाज के लिए किया जाता है जो आपके चहरे छाती या पीट पर धब्बे या फुनसी के रूप में दिखाई देते हैं यह दवा उन बैक्टीरिया पर हमला करके काम करती है जिनके कारण यह पिंपल होते हैं एक निसोल जेल केवल बाहरी अंगों के लिए है और इसे डॉक्टर द्वारा दी गई सलाह के अनुसार इस्तिमाल किया जाना चाहिए आपको आम तोर पर दवा की पतली परत लगाने से पहले प्रभाविक शेत्र को धोना और सुखाना चाहिए इसे तूटी या क्षत इग्रस त्वचा पर नहीं लगाया जाना चाहिए अपनी आखों नाक या मूँ के संपर्ख में लाने से बचें अगर यह गलती से लग जाए तो इसे बहुत सारे पानी से धुएं आपके लक्षनों में सुधार होने में कुछ हफते लग सक लेकिन आपको नियमित रूप से इस दवा का इस्तेमाल करते रहना चाहिए जैसे ही आपके मुहा से ठीक होने लगे इसका इस्तेमाल बंद न करें इलाज रोकने से पहले अपने डॉक्टर से पूछें कुछ लोगों में मामूली खुजली, त्वचा की जलन या लाल होना और और ओली त्वचा जैसे सामाने साइड इफेक्ट देखे जा सकते हैं ये आमतोर परस्थाई होते हैं और अपने आप ठीक हो जाते हैं अगर वे आपको परेशान करते हैं या नहीं जाते हैं तो अपने डॉक्टर से परामर्श करें ये एक सुरक्षित दवा है लेकिन अगर आपको आपके बाउल, आंतो से संबंधित कोई समस्या है तो आपको अपने डॉक्टर को सूचित करना चाहिए इसके अलावा, अगर आपको एंटिबाउटेक्स लेने के कारण खूनी दस्थ हुआ हो या आप तवचा का इलाज करने के लिए किसी अन्य दवा का इस्तिमाल कर रहे हैं तो डॉक्टर को बताएं अगर आप गरभवती हैं या स्तनपान कर रहे हैं तो इस दवा का उपयोग करने के बारे में अपने डॉक्टर से परामर्श ले विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद अगर आपको विडियो अच्छी लगी हो तो विडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और आल नोटिफिकेशन को क्लिक करें धन्यवाद